अस्सलाम वालेकुम बच्चों, मैं TABASUM NAZ from BMS KUNDLAN। हमारा आज का टॉपिक है garbage in and garbage out. Waste, waste क्या होता है, हम वेस्ट के बारे में पढ़ेंगे। When something is unwanted or no longer server, serves as a purpose, it is termed as waste. जब कोई चीज़ हमारे इस्तेमाल में, हम इस्तेमाल नहीं करेंगे या हमारे इस्तेमाल से बाहर हो जाती है, अनवांटेड और नो लॉन्गर सर्व्स एज, जब हमारे काम की नहीं रहती है तो हम उसे वेस्ट कहते हैं। Waste comes from us in through our activities. Waste जो है हमारी वजह से, ये जो वेस्ट प्रोडक्ट्स होते हैं हमारी वजह से होते हैं और हमारे जो काम होते हैं उनकी वजह से ये वेस्ट बनता है। वेस्ट में भी सॉलिड, या तो वो सॉलिड होता है, लिक्विड और gases, depending upon the state of matter. What we throw out from our home, school, shops and office in solid waste, it can be pack of purchased articles, wrapping material in plastic container. This is called municipal solid waste. Waste कहाँ से आता है? हमारे घरों से आता है, स्कूलों से आता है, दुकानों से आता है, ऑफिस से आता है। और होता क्या क्या है, जो हमारे घरों में चीज़ें इस्तेमाल होती हैं, वो जो हमारे इस्तेमाल से, इस्तेमाल के काबिल नहीं रहती हैं तो हम उसे वेस्ट कहते हैं। तो उसे क्या करते हैं, वो क्या होता है, जो हम चीज़ें बाहर से ख़रीद के लाते हैं या रैपिंग मटेरियल्स जो होता है, जो प्लास्टिक कंटेनर्स जो होते हैं, तो उन, उनको क्या हम कहेंगे, वेस्ट कहेंगे। What if the trash is not removed from our homes and surrounding, it will definitely harm it us in very bad manner. देखें अगर हम जो ये जो वेस्ट या गंदगी जो होती है हमारे घरों से अगर ना हटा हटा दी जाए या हमारे आसपास से पड़ोस से, तो ये क्या होगा, हमारे हमारे ऊपर बहुत बुरा असर इसका होगा। Now it is the time for us to look into the problem. अब ये हमारे लिए एक टाइम है कि हम इस जो मुश्किलात है इसको हम देखें कि क्या है ये। This chapter will enable us to see if we can clean our surrounding and how. ये इस चैप्टर में हमें ये पता चलेगा कि हम हमारे आसपास को माहौल को कैसे साफ़ रखें। Let us see the various kinds of waste. चलो हम बहुत सारे वेस्ट के बारे में देखते हैं कि वेस्ट जो क्या क्या किस किस किस्म के वेस्ट्स होते हैं। Wet waste, kitchen waste such as vegetable peels, remain of fruits and vegetable, leftovers, uh, leftovers, spoiled food, leaves, cut grams etcetera. क्या होता है कि हमारे किचन का वेस्ट जो होता है, वेजिटेबल्स जो पील्स होती हैं उनके छिलके होते हैं, या फ्रूट्स होते हैं जो बचे कच्चे फ्रूट्स होते हैं, जो सब्जियां बची कच्ची होती हैं, सवाल जो ख़राब हुई होती हैं, तो एक वो एक तो वो वेस्ट होता है। ड्राई वेस्ट क्या होता है, scraps of paper, plastic, metal, glass, rubber, leather bags. जो कोई पेपर जो हमारे इस्तेमाल के काबिल नहीं रहता है, प्लास्टिक होता है, जब कोई मेटल होती है, रबर होता है, तो एक्स्ट्रा या बैग्स वैग्स होते हैं जो पुराने होते हैं, तो उसको हम क्या कहेंगे, ड्राई वेस्ट कहते हैं।
अब क्या है कि हैज़ार्डियस वेस्ट क्या होता है? Used batteries, expired medicine, paints, insecticides. घरों में जो अक्सर क्या देखा जाता है कि जो यूज्ड बैटरीज होती हैं, जो यूज़ इस्तेमाल करके जो ख़राब हुई होती हैं, या कोई प्लास्टिक चीज़ होती है, या एक्सपायर मेडिसिन होती हैं, पेंट्स होता है, या कोई दवाइयाँ होती हैं, तो उसको हम हैज़ार्डियस वेस्ट कहेंगे। बायोमेडिकल वेस्ट, बायोमेडिकल वेस्ट क्या होता है? Solid bandage, used needle, syringe, soiled instrument. जैसा कि हमने देखा है कि हमारे घरों में कोई बैंडेज पड़ी होती है या सिरिंज होती हैं, जो हाँ, इन चीज़ों को हम क्या कहेंगे? बायोमेडिकल वेस्ट होता है, ये हमारे घरों में पड़ा रहता है। कंस्ट्रक्शन वेस्ट क्या होता है? Waste resulting from construction, repair और demolition of building, bricks, concrete, metal scrap. Since our concern is our surrounding, let us take solid waste into consideration. हमने देखा है कि जब कोई कंस्ट्रक्शन का वेस्ट क्या होता है कि ब्रिक्स होती हैं, सीमेंट पड़ी हुई होती है, रेत होती है, या कोई जब बिल्डिंग हम एक बिल्डिंग तोड़ के दूसरी बिल्डिंग बनाते हैं उसकी गंदगी जो होती है तो उसको हम कंस्ट्रक्शन वेस्ट कहेंगे। When waste is a problem, हम जा हम पढ़ेंगे कि जब ये वेस्ट जो गंदगी होती है, जो ये गंद होता है, गंदगी होती है, तो ये कब हमारे लिए एक प्रॉब्लम हो जाती है। Waste of all kinds are problem when quantity and concentration are too much. हर किस्म के वेस्ट जो होता है वो तब एक प्रॉब्लम हो जाती है जब इसकी क्वांटिटी बहुत ज़्यादा हो जाए। It becomes a hazard, ये हमारे लिए बहुत नुकसानदेह होती है। Waste when not manage properly it can be become harmful to human health and can cause damage to environment. ये जब प्रॉपरली मैनेज नहीं होता है, वेस्ट प्रोडक्ट जो होते हैं जब प्रॉपरली मैनेज नहीं करते तो इसके बहुत बुरे असरात हमारी सेहत पे पड़ते हैं और हमारे एनवायरनमेंट, हमारे माहौल पे भी इसके क्या होते हैं, बहुत बुरे असरात पड़ जाते हैं, क्योंकि इसकी वजह से बहुत सारी बीमारियाँ फैल जाती हैं, इंसान बीमार हो जाता है। This can happen when the waste is not disposal properly. ये उस तब होता है कि जब ये वेस्ट जो होता है इसको प्रॉपरली डिस्पोज डिस्पोज नहीं किया जाए तो तब ये क्या होता है कि प्रॉब्लम बन जाती है। वेस्ट्स एंड हेल्थ, वेस्ट और हेल्थ के बारे में हम पढ़ेंगे कि वेस्ट क्या है और हेल्थ क्या है। Waste generation leads to air, soil, surface and ground water pollution. जो वेस्ट है जब हम कहीं पे डाल देते हैं कहीं आस पास में, पड़ोस में, तो इससे क्या होता है, जो हवा होती है, हमारी हवा जो होती है, जो हम लेते हैं जिससे हम ज़िंदा हैं, तो वो क्या होती है कि वो गंदी हो जाती है। सॉइल जो हमारी ज़मीन है वो गंदी हो, सरफेस जो हमारी सरफेस है, इन ग्राउंड वाटर पोल्यूशन, और जो हमारा पानी है, ग्राउंड वाटर जो है पानी, तो वो क्या होता है, इससे गंदा हो जाता है। Solid waste takes up open space. Solid waste dumps attract flies, mice, which are health hazard, they can cause disease. जो सॉलिड वेस्ट होता है उससे भी क्या होता है कि आ, हम कहीं पे डाल देते हैं, उस पर मक्खियाँ बैठती हैं, जो हमारी जो फिर आके हमारे खाने पे भी बैठती हैं, हमारे घरों में आ जाती हैं, तो उससे भी क्या होता है जो हमारी सेहत के लिए बहुत वो नुकसानदेह है और उससे बहुत सारी बीमारियाँ फैलती हैं। Thank you बच्चों, कल हम इससे आगे स्टार्ट करेंगे। अल्लाह हाफिज़।